नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपके साथ कंशिन भारेदु आज और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यब चैनल जीवनकोश दोस्तों गर्मिया चरम पर आ चुकी है यानि 45 दिगरी का पारा बस पार हो ही चुका है इस चलचलाती धूप और चलचलाती गर्मी में अगर आप कहीं धूप से आ रहे हैं और लू के थपेड़े खाके आ रहे हैं तो आपको अगर पूछा जाए कि आप खाना पसंद करेंगे या कुछ ठंडा पीना तो आप बोलेए कि हम कुछ ठंडा पीना पसंद करेंगे वहीं आपको अगर कोई गन्य का जूस आफर कर दे तो लाइफ सेट है जी हाँ थकान से भरे दिन में एक गलास गन्य का रस मिल जाए तो आपको सुआद भरी जिन्दगी मिल जाती है और तासगी भी मिल जाती है लेकिन शायद आप में से बहुत कम लोगों को पता होगा कि इस रस में सेहत को फायदा पहुचाने वाले कई रहसे भी छुपे हैं गन्य का रस बहुत ही सेहत मन और गुड़कारी होता है इसमें केलशियम, पोटैशियम, आईरेन, मेगनीशियम और फॉस्फोरस जैसे जरूरी न्यूट्रिंट पाय जाते हैं इनसे हड्या मस्बूत बनती है और दातों की समस्या भी कम होती है गन्य के रस के ये पोशक तत्व शरीर में खून के बहाफ को भी सही रखते हैं यानि हमारा ब्लड सर्कुलेशन मेंटेन रखते हैं वहीं इस गन्य के रस में कैंसर और मधुमें यानि डाइबिटीस जैसी जानलिवा बिमारियों से लड़ने की ताकत भी होती है लेकिन दोस्तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि गन्य का रस हर किसी को फाइदा पहुचाता है यानि हर किसी के लिए अच्छा होता है कुछ लोगों के लिए गन्य का जूस परिशानी बढ़ाने वाला भी हो सकता है हाना कि गन्य के जूस को गर्मियों से होने वाली दिक्कतों को दूर करने के लिए अच्छा कहा जाता है फिर भी कुछ लोगों को इस जूस को पीने से परहेस करना चाहिए तो चले दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको बताते हैं कि किन किन लोगों को गने के जूस से परहेस करना चाहिए अगर आप उन लोगों में से हैं जो वजन कम करने की कोशिश में हैं तो आपको रोजाना गने का जूस पीने से परहेस करना चाहिए गने के जूस में calories की मात्रा बहुत जादा होती है साथ ही इसमें natural sugar की भी high मात्रा होती है इसलिए अगर आप weight loss की तरफ जा रहे हैं तो आपको गने के जूस से परहेस करना चाहिए जिन लोगों को नीद आने में दिक्कत होती है गने के जूस में natural sugar की मात्रा बहुत जादा होती है जिसके चलते ये सुआज में मीठा होता है इस वचह से जिन लोगों को दातों में cavities की दिक्कत है उन्हें गने के जूस से परहेस करना चाहिए गने के जूस को पेट दर्द और दस्त की तिक्कत में नहीं पीना चाहिए खासकर इस बात कर ध्यान रखना चाहिए कि गने का जूस ताजा ताजा ही पिया जाए जूस निकालने के 20 से 25 मिनट बाद ही गने का जूस ऑक्सिडाइज हो जाता है और पेट के लिए टॉक्सिक साबित हो सकता है इसलिए अगर जूस को रखे काफी देर हो गई है तो आप गने के जूस को बिल्कुल भी कंस्यूम ना करें तो दोस्तों अगर आपको अगली बार गने का जूस पीने का मन करें और आप इन चार समस्याओं से पीडित हैं तो बिल्कुल भी गने का जूस ना पीए ये आपको फाइदे की जगा नुकसान पहुचा सकता है फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही लेकिन ऐसे ही कहने वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे सबसे पहले आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें